IPL 2024 की निलामी से पहले रविवार को सभी दस फ्रेंचाइजी को अपने रिटेन और रिलीज किये गए खिलाडियों की सुची देनी थी IPL 2024 के लिए खिलाडियों की निलामी 19 दिसंबर को दुबई में होनी है कई फ्रेंचाइजी ने चौकाने वाले फैसले करते हुए बड़े खिलाडियों को बाहर का रास्ता दिखाया है तो हैं खिलाडियों को रिटेन और रिलीज के लिए निर्धार समय सीमा खटम होने के बाद एक बड़ी खबर सामने आई है गुजराट टाइटन्स के कप्तान हर्दिक मुंबाई इंडियन्स के टीम से जुड़ गए है क्रिक बच की रिपोर्ट के मताबिक हर्दिक प्रांडिया का ट्रांसफर मुंबाई इंडियन्स में हो गया है इसके मताबिक ICL फ्रेंचाइजी मुंबाई इंडियन्स और गुजरा टाइटन्स ने डिल साइन कर ली है अलाकि गुजरा टाइटन्स को इसके बदले खिलाडी नहीं दिया गया है जब फ्रेंचाइजी ट्रेट डिल करती है तो खिलाडीों का फेर बदल होता है हर्दिक फांडिया 2022 में कप्तान के तोर पर गुजरा टाइटन्स से जुड़े थे और टीम को पहले ही सतर में खिताब दिलाया था उनकी अगुआई में टीम ICL 2023 के फाइनल में भी पहुची थी जिसमें उसे चन्नाई सूपर किंग से हार का सामना करना पड़ा था रिटेंसन के आखरी दिन से पहले ICL 2024 के लिए रगाई जा रही थी की पांडिया IPL 2024 से पहले टाइटन्स के साथ अपने दो साल की जुड़ाओं को खत्म करके मुंबाई इंडियन्स में फिर से सामिल हो सकते हैं मुंबाई की टीम ने ICL 2024 के लिए रोहिस सर्मा को अपना काप्तान बनाया है हलाकि रोहिस सर्मा के करियर को देखते हुए फ्रेंचाइजी भविस की ओर देख रहे हैं और अब इस टेट के कांफर्म होने के बाद तैय हो गया है की आने वाले समय में हार्दिक पांडिया मुंबाई की कमान संभा लेंगे हार्दिक पांडिया की एक सीजन की फीस 15 करोन रुपाय है लेकिन मुंबाई और गुजराद फ्रेंचाइजी के बीच डील कितने रुपाय में होई है इसको लेकर कोई आकड़ा सामने नहीं आया है इस ट्रेट में केवन नगद लेंडें सामी लें